सो, सबसे पहले हम बात करेंगे एंजल वन लिमिटेड के बारे में। सो, आज के दिन इस कंपनी में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज निकल के आया। सो डायरेक्टली उस न्यूज को पर जाने से पहले अगर हम स्टॉक की कुछ परफॉर्मेंस की बात करें, जैसे कि आज के दिन की बात करें तो लगभग तीन परसेंट की गिरावट, बाकी पिछले एक मंथ की बात करें तो दस साढ़े दस परसेंट डाउन। अगर हम सिक्स मंथ की बात करें रफली देखोगे तो एक फ्लैटिश परफॉर्मेंस, बट टॉप से देखोगे तो यही गिरावट टॉप टू बॉटम आपको तीस से लेके पैंतीस परसेंट देखने को मिल जाएगा। मतलब कोई स्टॉक ऑलरेडी टॉप लेवल से तीस से लेके पैंतीस परसेंट डाउन है, उसके बाद भी अगर उस स्टॉक में एक एक दिन में अगर तीन से लेके चार परसेंट की इस प्रकार की गिरावट होता है तो ऑब्वियसली इस गिरावट को हम एक हेल्दी और एक बड़े गिरावट के हिसाब से कंसिडर करके चलेंगे। लेकिन आज के दिन जो आपको इन स्टॉक में जो इस प्रकार के तीन साढ़े तीन परसेंट की गिरावट देखने को मिला, इसके पीछे के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बहुत ही बड़े रीजन है। और अगर हम उस रीजन की बात करें, चाहो तो आप बोल सकते हो कि बहुत ही मतलब एक नेगेटिव रीजन है। और अगर हम उस रीजन की बात करें सो आप लोगों को बताइए जो एंजल वन लिमिटेड कंपनी तो एक ब्रोकिंग कंपनी, और इस कंपनी के मंथली में एक अपडेट आता है जो कि चार तारीख से लेकर सात तारीख के बीच में, बहुत सारे लोगों को याद आएगा कंपनी के मंथली बिजनेस अपडेट। तो इस बार जो कंपनी के अप्रैल मंथ के बिजनेस अपडेट है वो अपडेट हमारे सामने आ चुका है और आज के दिन आया और मॉर्निंग में आया। तो मतलब अप्रैल मंथ में कंपनी ने टोटल कितने बिजनेस किया, कितने क्लाइंट एक्वायर किया, टोटल कितने उन्होंने इक्विटी में एफ एन ओ सेगमेंट में अपना मार्केट शेयर गेन किया, टोटल कंपनी के कितने क्लाइंट हुए, सारे डेटा आपको सामने मंथली बेसिस पे देखने को मिल जाते हैं। और जैसे वो डेटा अपडेट होता है वैसे उसके प्रति आपको बाजार में एक प्रकार के अच्छे रिएक्शन देखने को मिल जाते हैं। कभी अच्छे आते हैं तो तेजी, कभी खराब आते हैं तो गिरावट। तो कैसे ये कंपनी के अप्रैल मंथ के बिजनेस अपडेट, तो बाजार ने तो आप देख सकते हो रिएक्शन दिखा दिया कि बाजार को ये अप्रैल मंथ के बिजनेस अपडेट बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगे, जिनके चलते स्टॉक टॉप लेवल से तीस पैंतीस परसेंट डाउन होने के बाद भी फिर से स्टॉक में तीन परसेंट के तीन परसेंट की गिरावट के साथ बाजार ने इस अपडेट को डेप्रिशिएट किया। तो फिर भी देख लेते हैं कैसे रहे कंपनी के अप्रैल मंथ के बिजनेस अपडेट। तो चलते हैं हम उस अपडेट को। अगर मैं आपको हेडलाइन दिखाऊं तो आप देख सकते हो कि कंपनी के इस बार के क्लाइंट एक्विजिशन में जो जो कि मेन पॉइंट है उसी में हमें फॉल देखने को मिला, but month on month basis पे। तो कितने, तो वो भी आप देख सकते हो कि इस बार इस अप्रैल मंथ में कंपनी ने seven point six lakh new customer उन्होंने ऐड किया, जो कि पिछले मंथ थे एट पॉइंट फोर लाख, जो कि मंथ ऑन मंथ बेसिस पे लगभग टेन पॉइंट टू परसेंट के डिक्लाइन है। और, और कंपनी के जो टोटल क्लाइंट है दोस्तों, टोटल क्लाइंट बेस वो है two point two nine crore, जो कि पिछले month two point two two crore थे और जो कि एक साल पहले one point four one crore थे। तो ऑब्वियसली ईयरली बेसिस अच्छे नजर आएगा, बट मंथ मतलब ये डेटा आपको अच्छे नजर आएगा कंपनी के क्लाइंट बेस, बट कंपनी के जो क्लाइंट एक्विजिशन है, कंपनी ने कितने न्यू क्लाइंट ऐड किया उसमें आपको टेन परसेंट के डाउनफॉल नजर आएगा। अगर आपको और डिटेल में जानना है तो हमेशा हर मंथली मैं आपको टेबल के जरिए मैं आपको समझाता हूँ। तो ये टेबल है, तो अगर आप चाहो तो बड़ी वीडियो को पॉज करके आराम से इस चीज़ को रीड कर सकते हो। आपको मंथ ऑन मंथ बेसिस पे डाउन नजर आएगा, बट ईयरली बेसिस पे आपको हर एक चीज़ों में अच्छी और कमाल की ग्रोथ नजर आएगा। सो ओवरऑल अगर मैं अपने हिसाब से बात करूं, ये जो अप्रैल मंथ के बिजनेस अपडेट एंजल वन ने प्रेजेंट किया तो ये कैसा है। देखो, ये जो कंपनी होता है ब्रोकिंग वाली, इनके बिजनेस पूरा डिपेंड करता है कि मार्केट के ऊपर। मार्केट अगर अच्छे परफॉर्म करेगा तो यही सात लाख के डेटा आपको सत्रह लाख भी जाते हुए देखने को मिल सकता है। हाल ही में हमने देखा था कि नवंबर, दिसंबर, जनवरी तीन मंथ लगातार एंजल वन ने दस दस लाख डीमैट अकाउंट ओपन किए एक एक मंथ में। क्यों? क्योंकि बाजार बुल मार्केट में था। अभी बाजार में एक मंथ से प्रेशर है, दो मंथ से प्रेशर है, तो वो प्रेशर हमें इनके नंबर में भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये जो डेटा है ये बिल्कुल भी खराब नहीं है। बाजार के अकॉर्डिंग जिस प्रकार के बाजार माहौल बाजार के माहौल है उसके हिसाब से इसने अच्छे बिजनेस किया। बट ये जो गिरावट स्टॉक में हुआ वो शॉर्ट टाइम का रिएक्शन है। तो एज अ इन्वेस्टर अगर आपने लंबी अवधि के लिए इन्वेस्टमेंट किया तो इस एक डेटा के चलते कोई भी आपको एक परसेंट का चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। और उसी के साथ साथ कंपनी के मैनेजमेंट ने कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें मेंशन किया, जो कि वो फोरकास्टिंग, वो फोरकास्ट करके चल रहे हैं कि आने वाले टाइम में वो उनके लगभग बोल सकते हो जो क्लाइंट एक्विजिशन रहने वाले दोस्तों, उसमें वो फोरकास्टिंग है कि लगभग पचपन से लेकर साठ परसेंट के सी ए जी आर से वो ग्रो होने वाले, बहुत स्ट्रॉन्ग सस्टेन ग्रोथ आपको देखने को मिल सकता है। और उसके पीछे का रीजन है कि हाल ही में आपने देखा होगा कि इस कंपनी ने पंद्रह सौ करोड़ का फंड रेज किया था, अगर आपको याद होगा तो पंद्रह सौ करोड़ का फंड रेज किया था। और उन्होंने ये मेंशन किया था कि इस पंद्रह सौ करोड़ में से मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट हम ब्रोकिंग बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं, ताकि ब्रोकिंग बिजनेस को और भी नेक्स्ट लेवल पे ले जाया जाए, जिसके चलते इस कस्टमर को और भी अच्छी तरह से एक्वायर करने के लिए उन्होंने हाल ही में स्पॉन्सरशिप भी किया था I P L के साथ, पाँच साल के लॉन्ग टाइम पार्टनरशिप, जिसके चलते और इस I P L के पार्टनरशिप के चलते दोस्तों आने वाले लॉन्ग टाइम में कंपनी बहुत ही एग्रेसिवली वो अपना क्लाइंट एक्वायर करते आपको देखने को मिल जाएगा। तो इन सारी चीज़ों को जोड़ के देखा जाए तो कंपनी बहुत दमदार है और फ्यूचर में डेफिनेटली ये कंपनी और भी अच्छे करते आपको देखने को मिल सकता है। बट ये जो रिएक्शन है एक नॉर्मल रिएक्शन है, जो कि इसके चलते as a long time investor आपको कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं। जैसे बाजार में फिर से अच्छी तेजी आएगा, यही सात लाख का डेटा आपको दस लाख के ऊपर फिर से देखने को मिल जाएगा। तो ये चीजें चलते रहते हैं, हमें लॉन्ग टाइम पिक्चर देखना है। लॉन्ग टाइम जैसे मैंने आपको दिखाया कि वो टेबल को देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कंपनी के क्वार्टरली ईयरली मतलब ईयरली दोनों बेसिस ग्रोथ अच्छी नजर आएगा। तो ठीक है, हम तो लंबी अवधि के इन्वेस्टर है, तो इसके लिए हमें ज्यादा कोई चिंता करने की जरूरत है, आप बिंदास होकर बने रह सकते हो। और खास करके उनके लिए है भाई जिन्होंने यहाँ पे बाय किया, क्योंकि जो जो एक साल पुराने इन्वेस्टर है आज भी उनके पास लगभग हंड्रेड परसेंट की प्रॉफिट है। जिन्होंने यहाँ पे बाय किया यानी कि इसी फिफ्टीन जनवरी के बीच इसी नए साल, उसी के पास लगभग थर्टी से लेकर thirty five percent down exactly देखोगे तो पैनिक मत करना, क्योंकि ये गिरावट इस तीन साढ़े साढ़े तीन साल के बीच में बहुत बार मल्टीप्लाई गिरावट दिखा चुकी है। अगर मैं आपको एक बार कैलकुलेट करके भी दिखा दूं तो देख सकते हो कि तैंतालीस नहीं अड़तालीस परसेंट फिफ्टी परसेंट गिरा था। तो क्यों? क्योंकि मैंने खुद कवर किया था और मुझे अच्छी तरह से याद है कि अच्छे मौका मिल रहे हैं। दो हज़ार के स्टॉक स्टॉक हज़ार पे एटलीस्ट पांच स्टॉक या दस स्टॉक से शुरुआत करोगे, फिर हज़ार के स्टॉक सीधा चार हज़ार पे कुछ ही एक ही साल के अंदर। तो बाजार ऐसे चलते हैं और आगे भी ऐसे ही चलने वाले। ये जो स्टॉक ने इतना टाइम लगाया ना गिरने के लिए, जब स्टॉक में तेजी आएगा तो इतने रफ्तार से आएगा, मतलब आप सोच भी नहीं पाओगे उतने रफ्तार से आपके लेवल को ब्रेकआउट देके कि कब छह हज़ार सात हज़ार पहुंच जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। और मार्केट ऐसे ही चलते हैं। अच्छी कंपनी है, एक टाइम पे ये शुरुआत हुई थी ढाई सौ दो सौ रुपये में, आज ये स्टॉक चार हज़ार का टॉप बना चुका है। ठीक है, यहाँ तक सीमित नहीं रहेंगे, आज भी तेईस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, फ्यूचर में एक लाख दो लाख करोड़ का भी आपको बनते हुए देखने को मिलेगा। तो दमदार कंपनी ब्रोकिंग इंडस्ट्री में सबसे बेस्ट प्रॉफिट दे रहे हैं। तो किसी को अगर ब्रोकिंग बिजनेस में जाना है तो आपके लिए सबसे बेस्ट चॉइस ये एंजल वन लिमिटेड है। अगर आप चाहो तो अभी स्टॉक अच्छे डिस्काउंट में, अच्छी गिरावट में और क्यू फोर के नंबर भी अच्छे हैं, तो जरूर चाहो तो इस गिरावट का अच्छे खासे बेनिफिट भी उठा के चल सकते हैं। दूसरा स्टॉक की बात करें जो कि आज के दिन तो सबसे ज्यादा फोकस पे बना था, वो C D S L limited. तो क्यों? क्योंकि कंपनी के क्यू फोर के नंबर के प्रति का रिएक्शन, तो कैसे रिएक्शन आप देख सकते हो कि दमदार तरीके से बाजार ने स्वागत किया है चार सौ चार परसेंट की तेजी के साथ। और ये उम्मीद था कि आज के दिन इस नंबर को अप्रिशिएट कर सकता है, क्योंकि क्योंकि बहुत टाइम बाद जाके जो बाजार के एस्टिमेट है प्रॉफिट से लेके सेल्स तक हर एक चीज़ों को इसने अच्छी तरह से बीट किया और उम्मीद था कि शायद इस नंबर को बाजार अप्रिशिएट कर सकता है। जिसका हेडलाइन भी आप देख सकते हो कि स्टॉक ने पाँच परसेंट की तेजी इसलिए दिखाई, फिफ्टी टू वीक हाई भी टच किया। क्यों? क्योंकि कंपनी के जो नंबर है बहुत स्ट्रॉन्ग क्यू फोर के नंबर कंपनी ने अपना प्रेजेंट किया। छियासी परसेंट की ग्रोथ ईयरली बेसिस पे देख सकते हो कि दो सौ सरसठ करोड़ के। उसी के साथ साथ इनकम में तिरानवे परसेंट की जंप। कंपनी ने क्वार्टरली ईयरली दोनों बेसिस सी डी एस एल ने वाकई इस बार बहुत एक इंप्रेसिव नंबर दिखाया, जिसके जिसके चलते आज के दिन बाजार ने भी इस नंबर को अच्छी तरह से अप्रिशिएट किया। बट इस तेजी से हमें ज़्यादा खुश नहीं होना है। क्यों? क्योंकि जो हमारा टारगेट है, अगर आप एक साल में देखोगे तो ठीक है, कितने एक सौ बीस परसेंट की प्रॉफिट, पाँच साल की बात करें साढ़े आठ सौ परसेंट की प्रॉफिट। बट बहुत से लोग, मतलब आपको याद होगा कि मैं बहुत पहले से बोल रहा था कि जब ये स्टॉक हज़ार पे बारह सौ पंद्रह सौ सोलह सौ पे गया था और जब स्टॉक इस ब्रेकआउट दिया था अपने दो साल ढाई साल पुराना लेवल को सत्रह सौ बीस, तब एक चीज़ कहा था कि भाई जो लोग यहाँ पे बने हो होल्ड करो, आपके बारी भी आएगा और आपके यहाँ से भी डबल करके दे देगा। तो अगर यहाँ से डबल करना है तो एटलीस्ट तीन हज़ार को ब्रेकआउट देना है। तो क्या इस बार जो स्टॉक ने अभी दो हज़ार को ऊपर सस्टेन भी कर रहे हैं और नंबर भी अच्छा है और नंबर को भी बाजार ने अप्रिशिएट किया, तो क्या अब ये तेजी ऐसे ही कंटिन्यू रहेगा? क्या अब ये स्टॉक यहाँ से और भी तेजी दिखाएगा? क्या अभी तीन हज़ार से लेकर पैंतीस सौ का टारगेट एक तरफा दिखाएगा? तो उसके लिए हर किसी का फोकस रहेगा। इतना तो कंफर्म था कि नंबर में थोड़ा सा डाउट था, अगर नंबर अच्छा है तो शायद से हमें कमाल की रैली भी देखने को मिल सकता है। बट नंबर अच्छे आए, बाजार ने अप्रिशिएट किया, तो देखते हैं ये तेजी कहाँ तक कंटिन्यू होता है। कंटिन्यू होता भी नहीं तो पैनिक मत करना, आज नहीं तो कल तीन हज़ार भी जाएगा, चार हज़ार भी जाएगा। लॉन्ग टाइम में cdsl की चार्ट, मतलब इसकी स्टॉक की ग्राफ, लॉन्ग टाइम में cdsl की ग्राफ आपको ऊपर की ओर ही जाते हुए देखने को मिल जाएगा। फ्यूचर में दस हज़ार भी जाएगा। तो भाई जिन्होंने लोअर लेवल पे इन्वेस्टमेंट किया बिंदास बने रहो, फ्यूचर में आपकी ये प्रॉफिट और भी निखरते हुए देखने को आपको मिल सकता है। आखिरी स्टॉक की बात करें तो bse limited, आज के दिन ये भी स्टॉक अच्छे खासे फोकस के ऊपर बना था। उसके पीछे का दो रीजन था, एक तो वो सेबी के साइड से जो चार्जेस के इशू आए थे रेगुलेटरी फीस से रिलेटेड, उसके बाद जो फटका लगा, तो क्या वो फटका और भी प्रेशर बनेगा, या फिर जो हाल ही में इन्होंने जो अपना चार्जेस इंक्रीज किया ट्रांजेक्शन चार्जेस चौबीस परसेंट से लेकर बत्तीस परसेंट तक, तो क्या उसके चलते क्या अच्छे खासे बाउंस बैक आएगा, ये तो फोकस में था ही था। उसी के साथ साथ इसके सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट था कि क्यू फोर के नंबर, क्यों? क्योंकि इसके तो क्यू फोर के नंबर दस मई को आने वाले और दो तीन दिन बाद, बट आपको बताया इसके जो और एक, एक इसके जो सबसे बड़े इसके जो कॉम्पिटिटर है, अगर हम एनएसई की बात करें, उसने तो अपना नंबर प्रेजेंट कर दिया और उसने तो नंबर में सच में धमाका कर दिया। उसने पहली बार वन बिलियन प्रॉफिट को उसने ब्रीच कर दिया। और उसी के साथ साथ आपको बताया ये तो बाजार में लिस्टेड है नहीं, बोनस तो दिया वो तो अलग की बात है, बट जो नंबर इसने दिखाया, बोनस डिविडेंड तो कमाल के दिया दिया, उसके साथ साथ जो नंबर इसने प्रेजेंट किया वो सबसे किलर है। प्रॉफिट में बीस परसेंट की ग्रोथ है, जो कि पच्चीस सौ करोड़ के आसपास की प्रॉफिट, और इनकम में चौबीस परसेंट ग्रोथ है। मतलब बहुत ही कमाल के, बहुत ही किलर नंबर एनएसई ने प्रेजेंट किया। तो अगर एनएसई ने इतने कमाल के नंबर दिखाए तो ऑब्वियसली तो शायद से bse भी इस बार जो टेंथ मई को कंपनी के नंबर आने वाले क्यू फोर के, वो भी शायद से एनएसई जैसे कमाल के नंबर ये दिखा सकता है। तो देखते हैं दो दिन बाद कंपनी के नंबर है, कंपनी किस प्रकार के नंबर दिखाता है। वैसे भी देखा जाए स्टॉक सिक्स मंथ में, एक साल में, पांच साल में तेरह सौ तेरह सौ परसेंट के प्रॉफिट बना के दिया। आज भी एक अच्छे वैल्यूएशन पे है, ऐसा नहीं कि बहुत बड़े गिरावट स्टॉक ने दिखाया। नंबर अगर खराब आता है तो डेफिनेटली एक अच्छे खासे और भी हेल्दी गिरावट हो सकता है। तो किसी को एंट्री लेना है तो रुक जाओ, टेंथ मई को नंबर देख लो। नंबर अगर आपको अच्छे लगते हैं तो जरूर आप चाहो तो स्टॉक को टॉप पे भी थोड़ा बहुत बाय करके चल सकता है, अगर आपको नंबर अच्छे लगते हैं तो।